हेलो दोस्तो मैं हूँ नवीन कुमार और आप देख रहे हैं वाइफ़ दोस्त चैनल जी है दोस्तो अभी अभी एक नूज में पता चला है की तयारी कर ली है और इसे रियलमी 5S के नाम से लाना जाना जाएगा दरसल RMX 1925 मोडल नंबर के साथ रियलमी स्मारफ़न को भारत और ठाइलेंड में सटिफाई किया गया यह इसारा है कि रियलमी 5S जल्द हो सकता है फिलहाल रियलमी 5S के लॉंच को लेकर कंपणी की ओर से कोई अधिकारिक ब्यान नहीं दिया गया है लेकिन नाम से इसारा मिलता है कि यह रियलमी 5S का मामूली अपग्रेट हो सकता है रियलमी 5S को थाइलेंड में नेशनल ब्रान कास्टिंग एंड टेली कम्यूकेशन का सर्टिफिकेशन मिला है और भारत में ब्योरो ऑफ इंडिया एस्टेंशन का सर्टिफिकेशन का मिला है यह इसारा है कि फोन जल्द ही लॉंच हो सकता रियलमी 5S की BIS और NBTC सर्टिफिकेशन के लिस्ट की जानकारी सबसे पहले नेशनल चेट द्वारा दी गई BIS की लिस्टिंग में फोन के सिर्फ एक RMX 1925 मोडल नंबर का इस्तिमाल हुआ है इसे पिछले मेने ही सर्टिफाइक किया गया था हालां की NBTS लिस्टिंग में मोडल नंबर के साथ रियलमी 5S नाम का भी इस्तिमाल हुआ है अफसोज की दोनों ही लिस्ट में रियलमी 5S के किसी एस्पेफिकेशन का जिक्र नहीं है इसकी अलावा इंटरनेट पर भी इस फोन के बारे में कोई जानकारी नहीं लीख हुई है अगर मीड साइल रिफ्रेश साइकल को ध्यान में रखा गया तो रियलमी 5S हैंसे रियलमी 5 से बड़ा अब्रेट नहीं होगा पुराने वेडियन की तुलना में कुछ और बेहतर इस पेफिकेशन दिया जा सकते हैं अगर रियलमी 5 की बात करें तो इसमें 6.5 इंच का HD डिस्पेले और कोडिना गोडिला ग्लास 3 PLUS प्रोडेक्शन है यह Qom 960 प्रोसेसर 4 GB RAM और 128 GB स्टोरीज से लेंस यह 4 रीर केमरे से लेंस से इसमें 12 मेगा फीक्शल का प्राइमरी केमरा 8 मेगा फीक्शल का深 वाइड एंगल केमरा 2 मेगा फीकल के मैक्रो लेंस और मेगा फीक्शल का THEN सिंसर दिया गया फ्रंट पैनल पर 16 मेगा फिक्सल का सिंसर और इसके साथ 5000 एमेज की बैटरी दी गई है और दोस्तों से अनुरोध है कि realme 5 pro के बारे sorry realme 5s के बारे में कोई भी information आते हमारे चैनल पर आपको सबसे पहले मिल जाएंगे तो आपसे बस सही request हमारे चैनल को आप subscribe करकर रखे और बेल नोटिफेशन दवा के रखे तो बस आज के लिए इतना है फिर में तेसर का अच्छे वीडियो पर जैहिन वंदे मात्रम और लाइक नहीं किया है दोस्तों लाइक जरू कर दे और अपनी दोस्तों के साथ share जरू कर तो आज के लिए इतना ही